कई बार सपनों में भगवान से जुड़ी कुछ चीज़ें भी दिखाई दे जाती है जिसका सही से मतलब नहीं समज़ पाते हैं कि इसे शुब है या अशुब अगर आपको सपने में भगवान शिव से जुडी से चीज़ें दिखाई दे जाएं तो समझे की आपकी किसमत खुल गई है अगर आपको सपने में शिवलिंग दिखे तो मतलब लंबे समय से चल रही आपकी परिशानिया खत्म होने वाली है अगर आपको सपने में शिवलिंग के दर्शन हो तो सुबह शिवलिंग पर दूद चाहिए सुअपन शास्त्र के अनसार सपने में तांडव करते हुए शिव जी को देखना शुब नहीं बलकी शुब होता है ये धन की ओर इशारा करता है वैसे इसका एक मतलब ये भी है कि आपको सफलता के लिए थोड़ी अधिक मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन सफलता जरूर मिलेगी अगर आपको सपने में भगवान शिव का कोई मंदिर दिखे तो इसका मतलब आपको लंबी बिमारी से चुटकारा मिलेगा सपने में भगवान शिव का सांप दिखने का मतलब आपको जल्द ही धन लाब होने वाला है